Hello everyone, welcome back to Homeworkcorner. I hope you all are safe and healthy. Most awaited video है ये, uh, social science class 4 का chapter 2 है ये। अब मैं कोशिश करूंगी कि daily one by one chapter आपको एक्सप्लेन करूं और उनको हैंडी नोट्स की फॉर्म में लेकर आऊं ताकि आप उनको नोट्स बना सको उनको देखकर, ताकि आपके रिवीजन में क्विक हेल्प हो सके आपकी। साथ में मैं worksheet भी अपलोड करूंगी। तो, अ, चलिए चैप्टर वीडियो शुरू करते हैं। The northern mountains. हमने अपनी लास्ट वीडियो में, अ, इंडिया के बारे में पढ़ा था, उनके फिजिकल डिवीजन के बारे में पढ़ा था कि इंडिया पांच, अ, जो हिस्सों में बटा हुआ है, मतलब हमने पांच डिवीजन किए हुए हैं इंडिया के। उसमें सबसे पहला था हमारा द ग्रेट हिमालयाज, उसके बाद था the fertile plain of north India, तीसरा था the great Indian desert, Thar desert, coastal plain, और फिफ्थ था हमारा साउथर्न प्लेट्यू। तो हम, अ, सो आज की वीडियो में हम पढ़ेंगे अपना फर्स्ट जो है the northern mountains. तो चलिए देखते हैं the northern mountains. जो northern mountains है वो jammu kashmir से लेके अरुणाचल प्रदेश तक फैला हुआ है। आप इस पिक्चर में देख सकते हो, ये यहां से हमारी, ये है हमारा नॉर्थन रेंज, माउंटेन की जो रेंज है, और यहां पे हमारे जो ईस्ट वाले स्टेट हैं वहां पर भी ये फैला हुआ है। ये है हमारा the northern mountains. These are made of two mountain range. जो हमारा northern mountains है वो दो रेंज से मिलकर बना हुआ है, दो माउंटेन रेंज से मिलकर बना हुआ है। पहला है काराकोरम रेंज, दूसरा है द हिमालयाज। ठीक है, Karakoram range and the Himalayas. Karakoram range, जो काराकोरम रेंज है वो जम्मू एंड कश्मीर में है, जिसको हम केटू के नाम से जानते हैं, और ये सेकंड हाईएस्ट पिक है इन द वर्ल्ड। लेकिन अगर इंडिया की बात करें तो इंडिया में सबसे ऊंची जो हाईएस्ट पिक है वो काराकोरम रेंज है। मोस्टली इसको हम केटू के नाम से जानते हैं और इसकी जो हाइट है वो, अ, 8611 मीटर है। ठीक है, अब आते हैं द हिमालयाज पे। देखिए इसकी जो लेंथ है वो 2500 किलोमीटर है और जो विड्थ है वो 150 से लेके 400 किलोमीटर तक है। हिमालय का मतलब क्या होता है संस्कृत में? होम ऑफ स्नो, यानी कि बर्फ का घर। ठीक है, सो जो हिमालय है वो कश्मीर से लेके वेस्ट, अ, में अरुणाचल प्रदेश तक फैला हुआ है और ये वर्ल्ड की हाईएस्ट माउंटेन पीक है। ये नेपाल में है और इसकी हाइट जो है वो 8848 मीटर हाई है। ये वर्ल्ड में सबसे ऊंची जो है हाईएस्ट पीक है। अब जो हमारा हिमालय है उसको भी हमने तीन हिस्सों में, अ, डिवाइड किया हुआ है, थ्री पैरेलल रेंज, यानी कि हिमालय भी तीन रेंज में फैला हुआ है। सबसे ऊंचा और सबसे ऊपर है हमारा हिमाद्री, द ग्रेट हिमालयाज के नाम से जानते हैं। ये सबसे ऊपर है और ये हाईएस्ट पीक है माउंटेन की।
यहाँ पर आपको जो है snow throughout the year देखने को मिलेगी, यानी कि पूरे साल आप ये जो माउंटेन रेंज है वो बर्फ से ढकी हुई होती है। और यहाँ पर ग्लेशियर बहते हैं, क्योंकि जो बर्फ है जब वो पिघलती है तो वो स्मॉल रिवर में जो है आइस जो है बहती है, तो उसे हम ग्लेशियर कहते हैं। ग्लेशियर क्या होता है? A glacier is a moving mass of ice, यानी कि slow moving river of ice, ठीक है। धीरे धीरे जो रिवर है वो आइस की जो बहती है उसे हम क्या कहते हैं? ग्लेशियर कहते हैं। यहां से जो गंगा और यमुना है वो दोनों निकलते हैं, ठीक है। अब आ जाते हैं the Himachal, the middle Himalayas. ये 1800 मीटर से छियालीस, सॉरी, 4600, छियालीस सौ मीटर फैला हुआ है, ठीक है। यहाँ पे जो हमारी हिल स्टेशंस होते हैं, जैसे कि हमारा मनाली, कुल्लू, अल्मोड़ा, नैनीताल, मसूरी, दार्जिलिंग, ये सब फेमस टूरिस्ट स्पॉट है। यहाँ पे आपको एप्पल, पियर्स, प्लम, ऑर्किड के पेड़ देखने को मिलेंगे। मोस्टली आपको यहाँ पे फॉरेस्ट भी देखने को मिलेंगे। अब है शिवालिक, द लेसर हिमालय जो सबसे नीचे है, ये उत्तराखंड और उत्तर प्रदेश में है। सबसे पहले हमारा jammu kashmir में है ऊपर, फिर जो बीच वाला है वो हिमाचल प्रदेश में, और जो नीचे हमारा हिमालयाज है वो है उत्तराखंड और उत्तर प्रदेश में, ठीक है। अब the northern mountain region include the following state. जो नॉर्थन माउंटेन वो किस किस स्टेट में है? जे jammu kashmir में है, हिमाचल प्रदेश में है, उत्तराखंड में है, सिक्किम, वेस्ट बंगाल जो कि नॉर्थन पास पार्ट है वेस्ट बंगाल का, वेस्टर्न स्टेट, इनमें भी जो है, हिमालयाज आपको देखने को मिलेंगे, उनकी पहाड़ियां। के अलावा जो फुट हिल होती है शिवालिक रेंज की, मतलब बिल्कुल उसके तली में, वो क्या बनाती है? वो तेराई रीजन बनाती है। और आपको जो तेराई रीजन है उसमें बहुत सारे नेशनल पार्क और वाइल्ड लाइफ सेंचुरी मिल जाएंगे, जैसे जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क, ठीक है। इस तरीके से ये उत्तराखंड में है, ठीक है। उसके बाद उसके अलावा आपको क्या क्या मिलेगा? गारो, खासी, नागा, मिजो, ये क्या है?
हिल्स हैं जो कि बर्फ से ज्यादा ढकी नहीं हुई होती है, लेकिन यहाँ पर आपको फॉरेस्ट देखने को मिलेंगे।
आइए अब इन्हीं के बेस पे हम कुछ क्वेश्चंस करते हैं। Tick the right answer. The Shivalik range are the lowest range जो कि उत्तराखंड और उत्तर प्रदेश में आपको देखने को मिलेगी। उसके बाद द वर्ल्ड हाईएस्ट पीक जो है द हिमालयाज है, लेकिन अगर इंडिया की बात करें तो काराकोरम जो है वो के टू, वो लार्जेस्ट सॉरी हाईएस्ट पीक होगी हमारी। The Himadri range are the highest range of Himalayas. उसके बाद famous hill station like Shimla, Kullu, Manali are the Himachal range. ये किसमें आएंगे? हिमाचल रेंज में आएंगे।
उसके बाद define the following mountain pass. Mountain pass क्या होता है? जो माउंटेन के बीच में से या तो नेचुरल या लोगों के द्वारा कोई भी उसके ऊपर से या उसको काट करके बनाया गया रास्ता, नैरो मतलब भीड़ा सा रास्ता, उसी को माउंटेन पास कहते हैं, जैसे रोहतांग पास, ठीक है। तो a mountain pass is a narrow path over and through the mountains which is neither sorry either natural और मैन मेड। उसके बाद द काराकोरम रेंज, जो काराकोरम रेंज है वो नॉर्थर्न मोस्ट रेंज है, jammu kashmir में लोकेट करती है, well known as K two and second highest peak in the world, ठीक है। उसके बाद ग्लेशियर को हम कैसे डिफाइन करेंगे? A glacier is a slow moving river of ice. Glacier क्या है? एक रिवर है, जो किसकी रिवर है? आइस की रिवर है, जो कि स्लो स्लो यानी बहुत फास्ट चलती है, स्लो मूविंग यानी कि धीरे धीरे चलने वाली, क्योंकि उसमें बर्फ होती है। जब हमारी जो हिमाद्री रेंज है उस पर क्या है, बर्फ से ढकी हुई होती है। जब उस पर कभी भी सूरज की थोड़ा बहुत या टेम्परेचर बढ़ जाने की वजह से थोड़ा सा पिघलती है तो रिवर का रूप ले लेती है और उसमें बड़े बड़े बर्फ के जो टुकड़े हैं वो बहते हैं, जिसकी वजह से इसको उन्हें ग्लेशियर कहते हैं, एक slow moving river of ice. तो आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आती है तो प्लीज लाइक करिए, शेयर करिए और कमेंट सेक्शन में हमें जरूर बताएँ आपको ये वीडियो कैसी लगी। और आपका जैसा इस वीडियो को लेकर रिस्पॉन्स होगा उसी की बेस पे मैं बहुत जल्द थर्ड पार्ट भी लेकर आऊंगी। So till then bye bye, stay safe, stay healthy.